मध्य प्रदेश में चर्चित पटवारी भर्ती घोटाले का विवाद थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। सरकार ने छात्रों का आक्रोश कम करने के लिए एक जांच समिति भी गठित की थी। इसके बाद बिना जांच रिपोर्ट जारी करे अब भर्ती प्रक्रिया की जा रही है। छात्र इसी को लेकर आक्रोशित हैं। इसको देखते हुए अभ्यर्थियों ने एजुकेटेड यूथ यूनियन के बैनर तले 28 तारीख को भोपाल पटवारी भर्ती के खिलाफ होने वाले महाआंदोलन के लिए भंवरकुआं इंदौर में कैंडल मार्च निकालकर छात्रों को आह्वान किया। आइए मैं आपको बताती हूँ क्या है पूरा मामला। मैं हूं सपना और आप देख रहे हैं Pradesh Tak. आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में पटवारी भर्ती घोटाले का मुद्दा विधानसभा चुनाव से पहले भी उठ चुका था, जिस पर काफी हंगामा भी हुआ था। उस समय तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भर्ती प्रक्रिया रोककर भर्ती के जांच के आदेश दिए थे, जिसके बाद जांच कमेटी बनाई गई और तय समय सीमा पर जांच सौंपने के आदेश दिए गए। हालांकि जांच कमेटी ने जांच करने और उसकी रिपोर्ट सौंपने में काफी लेट लतीफी की, जिसके बाद अब एमपी की नई सरकार आई तो पटवारी भर्ती घोटाले मामले की जांच के बाद इसे क्लीन चिट दे दी गई, जिसका विरोध अब छात्र कर रहे हैं। छात्रों का सीधा कहना है कि वो 28 फरवरी को पटवारी भर्ती के खिलाफ महाआंदोलन करेंगे, जिससे पहले छात्रों ने इंदौर में कैंडल मार्च निकाली। पटवारी भर्ती रद्द करने की मांग को लेकर प्रदेश भर में नेशनल एजुकेटेड यूथ यूनियन के नेतृत्व में प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर पटवारी उम्मीदवारों ने कैंडल मार्च निकाली। इसके अलावा भोपाल, इंदौर समेत मध्य प्रदेश के प्रमुख शहरों पर उम्मीदवारों ने बड़ी संख्या में इकट्ठा होकर कैंडल मार्च निकाला और सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। उनका सीधा नारा यही था, बहुत हुआ अत्याचार, अब नहीं सहेंगे पेपर लीक का व्यापार। वहीं उनका कहना यह भी पड़ रहा है कि सरकार जांच के नाम पर शिक्षा के दलाल और माफियाओं को बचाने का काम कर रही है। जांच की रिपोर्ट में मामले को क्लीन चिट मिलने के बाद प्रशासन ने पटवारी भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है, जिसके बाद पटवारी भर्ती परीक्षा के अन्य उम्मीदवारों ने इस जांच रिपोर्ट को खारिज कर दिया और प्रक्रिया पर सवाल उठाए। पटवारी भर्ती पर रोक लगाने के लिए उम्मीदवारों ने पहले कोर्ट का दरवाजा खटखटाना जरूरी समझा। हालांकि अभी इसकी कोई सुनवाई को लेकर तारीख तय नहीं हुई है। उम्मीदवारों को इस याचिका से काफी उम्मीद है। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ Pradesh Tak पर। आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टा, ट्विटर और फेसबुक पर, और हाँ, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें।